दोस्तों, आप बहुत ही फ्रीक्वेंटली ट्रैवल करते हो और हाइजीन का थोड़ा सा भी ध्यान रखते हो ना तो ये प्रोडक्ट आपके बहुत ही काम का हो सकता है। ये portable bidet जिसको आप बहुत ही आराम से अपने साथ जो है कैरी कर सकते हो, बैग में पैक करके आप इसको रख सकते हो, जब ज़रूरत हो तब आप इसको यूज़ कर सकते हो। बहुत ही ट्रैवल फ्रेंडली है। अगर आप गाड़ी से ट्रैवल कर रहे हैं तो भैया रखने में कोई दिक्कत ही नहीं होगी। और अगर आप बाइक पे या फिर किसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट से ट्रैवल कर रहे हो, क्योंकि भैया इंडिया में क्या होता है, आप अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट से ट्रैवल करते हो तो आपकी मर्ज़ी की जगह नहीं रुकते हैं, जहाँ उनका दिल करता है वहीं रुकते हैं और आपको वहीं फैसिलिटीज़ यूज़ करनी होती है। तो ये वाली चीज़ जो है ना आपके बहुत ही काम आ सकती है। स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पे, और ये है एक portable bidet जिसका आप यूज़ कर सकते हो भैया जब भी अपने प्राइवेट पार्ट्स को क्लीन करने के लिए, जब भी आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो। और ये not only use for adults, ये बच्चे भी इसको बड़े आराम से यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे पब्लिक प्लेसेस होते हैं जहाँ पे हम ट्रैवल करते टाइम रुकते हैं, लेकिन भैया वॉशरूम वहाँ पे बिल्कुल भी क्लीन नहीं होते और ज़रूरी नहीं कि वाटर की अवेलेबिलिटी भी हो। तो ये तीन कलर में आता है, जो भी आपको कलर अच्छा लगे आप मंगवा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है। तो यहाँ पे जो है ये पिंक कलर का ऑप्शन जो है मैंने चूज़ किया है और मंगवाया है। बॉक्स को जैसे ओपन करेंगे कुछ इस तरीके का दिखता है। एक कैरी पाउच भी जो है इसके साथ आता है। ये कुछ खास क्वालिटी का नहीं है, बट स्टिल जो है पर्पज़ अपना सोल्व कर देता है। और ये जो bidet है ना, ये जो बोतल है इसकी, ये बहुत ही सॉफ्ट मटेरियल की बनी हुई है। देखो मोस्टली मटेरियल जो है सारा वो तो प्लास्टिक यूज़ हुआ है। और ऊपर के जो कैप है ना इसकी, इसके साथ आपको एक इसका ढक्कन भी मिल जाता है। ये देखिए अंदर की साइड इसका एक ढक्कन भी मिलता है। तो इस कैप होने का फ़ायदा ये है कि अगर इसका टॉप पार्ट जो है अगर आपके प्राइवेट पार्ट्स को टच भी करता है तो भी भैया ये अगर कवर रहेगा तो इन्फेक्शन होने का डर बिल्कुल नहीं रहेगा। और ये इसका पाउच है जो कि ठीक ठाक क्वालिटी का है, बस आपको मतलब लगेज में कैरी करना तो आसान हो। ये इसकी कैप है जिसको आप कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो, और जब आपको यूज़ नहीं करना तब आप इसको कैप लगा के रख सकते हो। और ये जो पार्ट है ना, इसको आप देखो जब बोतल पे इसको आपको टाइट करना हो तब थोड़ा सा बाहर की तरफ पुल कर लें और ये टाइट हो जाएगा, जिससे कि आप अगर यूज़ करना चाहो इसको यूज़ कर सकते हो। और लेकिन जब आपको इसको यूज़ नहीं करना है या फिर फॉर एग्जांपल बोतल में से पानी निकाल के आप इसको जब कैरी करना चाहते हो अपने साथ, तो बस आपको सिंपल सा एक काम करना है, ये अंदर की तरफ वापस पुश कर देना है और इसको आपने बैग में रख लेना है या फिर आप गाड़ी में इसको रख सकते हैं। चलिए जी, मैं दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है। सबसे पहले हमने काम कर लेना है, जो ऊपर का इसका जो हिस्सा था इसको हमने पुल कर लिया है और बोतल को ओपन कर लेते हैं और इसको पानी से भर लेते हैं। चलिए जी, ये काम मैंने कर लिया, पानी से इसको भर लिया है। भरने के बाद आपने क्या करना है, बस इसकी जो कैप है ना वहाँ पे आप देख सकते हो, ये कैप एक और सेफ्टी का भी काम करती है। अगर बाई चांस आप थोड़ा बहुत पानी इसमें छोड़ भी देते हैं तो हल्का फुल्का भी लीकेज इसमें रहेगा, तो वो कैप जो है उसको रोक सकती है। अदरवाइज़ जो है सजेस्टेड नहीं है कि आप इसको ऐसे पानी रख के इसमें या छोड़ के इसमें ट्रैवल करो। तो अब देखो कैप हटा लिया, प्रेशर जो है कुछ इस तरीके का होता है, मतलब आप, आप अपने हाथ के प्रेशर से भी ना बहुत ही अच्छा जो है एक प्रेशर इसमें बना सकते हो। और मुझे नहीं लगता कि किसी को भी वन टाइम इसको यूज़ करने के लिए कोई दिक्कत होगी, क्योंकि ऑपरेशन जो है इसका बहुत ही आसान है, कुछ भी दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। बट प्रेशर जो है काफ़ी अच्छा बन जाता है और बहुत ही अच्छा मैकेनिज्म जो है इसका बना हुआ है। तो छोटा बच्चा भी अगर यूज़ करना चाहेगा तो इसको एक बार में यूज़ करना सीख जाएगा और ये बहुत ही काम की चीज़ आपके लिए हो सकती है। अगर आपने इससे पहले इस तरह के portable bidet यूज़ किए हैं तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर भैया आपको ये bidet चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, अमेज़ोन से आप इसको बड़े आराम से खरीद पाओगे। चलिए दोस्तों, मैं आपको ज़रा स्लो मोशन में भी दिखा देता हूँ कि किस तरीके का जो प्रेशर है इससे रिलीज़ होता है। एक और चीज़, थोड़ा डिटेलिंग का भी यहाँ पे ध्यान रखा गया है। ये जो बोतल है आप देख सकते हो, इसके जो सेंटर पार्ट है ना, यहाँ पे थोड़ा स्ट्रक्चर जो है ना बबल टाइप बना हुआ है, जिससे कि ये हाथ से स्किड नहीं होती और ये बहुत ही अच्छी चीज़ मेरे को तो लगी पर्सनली। आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपने इसको यूज़ भी किया ना तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना। थैंक यू दोस्तों।